Hello students, welcome to the my maths class. Today we are going to start a new chapter, chapter number 3, whole numbers आप क्लास सिक्स। क्लास सिक्स की R.D. Sharma बुक का चैप्टर नंबर थ्री आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। उस चैप्टर का जो नाम है होल नंबर्स। ओके, अब इस होल नंबर में जो आज हम इस टॉपिक में, मतलब इस वीडियो में कितने सारे टॉपिक कवर करेंगे, उसमें सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन आपका आ जाएगा, उसके बाद नेचुरल नंबर्स आ जाएंगी, कुछ प्रॉपर्टीज ऑफ नेचुरल नंबर्स हैं, फिर उसके बाद सक्सेसर एंड प्रेडिसेसर हो जाएगा आपका, होल नंबर्स हो जाएंगी and some properties of whole numbers. उसके बाद हम इस पे representation of whole numbers on number line पढ़ेंगे। अब सबसे पहले हम अगर अपना फर्स्ट टॉपिक इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन से अगर स्टार्ट करते हैं, डायरेक्ट होल नंबर पे नहीं आते, तो आपने देखा होगा कि डे टू डे लाइफ में नंबर्स हमारी यूज होती हैं, डे टू डे लाइफ में नंबर्स यूज होती हैं। इससे पहले हम फ्रैक्शन यूज करते थे, fractional number, decimal numbers, real numbers, ये सब नंबर्स हम यूज करते थे। ये आपकी जैसे फ्रैक्शनल नंबर की अगर बात करें तो आपको पता है कि जो नंबर्स पी अपॉन क्यू मतलब न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में राइट हो फ्रैक्शनल नंबर, तो ये आपकी two upon five, one upon five, two upon six, so on, ये आपकी फ्रैक्शनल नंबर हो गई। डेसिमल नंबर्स के बारे में भी हम जानते हैं, तो डेसिमल के बारे में अगर हम देखें यहाँ पर तो zero point one, zero point two five, zero point three five. अब इस पे और अगर बात करें, अब रियल नंबर की हम बात कर लेते हैं। रियल नंबर में, रियल नंबर स्टार्ट करने से पहले और दूसरी नंबर लेते हैं, इंटीजर्स भी आपने पढ़ी थी। इंटीजर्स जो टू टाइप्स की होती है, पॉजिटिव एंड निगेटिव। अब इस पे minus one, minus two, plus five, plus six, plus seven, ये सब आपकी इंटीजर्स हो गई। अब बेटा रियल नंबर की बात अगर हम करें तो रियल नंबर आपकी क्या होती है कि रियल नंबर आपको जितनी नंबर्स आपने अभी तक पढ़ी हैं, natural numbers, whole number, fractional number, decimal numbers, ठीक है, ये सब आपकी रियल नंबर पे आ जाएंगी। मींस रियल नंबर में जितनी भी नंबर आपको दिखाई दें सब आपकी वो रियल नंबर्स हो जाएंगी। ठीक है, अब सबसे <clears throat> फर्स्ट टॉपिक है आपका नेचुरल नंबर्स। नेचुरल नंबर्स की अगर हम बात करें तो आप देखते हो कि day to day to day life में हमेशा काउंटिंग के लिए जो नंबर हम यूज करते हैं, सपोज दैट अगर हम कह दें थ्री एप्पल्स, five banana, तो ऐसे अगर आप यूज करते हो तो जो नंबर्स की हम काउंटिंग करते हैं, सपोज that one two three four five, ये सब आपकी नेचुरल नंबर्स होती हैं। काउंटिंग नंबर्स को ही हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं, ठीक है। तो ये आपकी अगर नेचुरल नंबर की बात करते हैं तो आप देखिए यहाँ पर, तो नेचुरल नंबर्स, नेचुरल नंबर को ही बेटा हम काउंटिंग नंबर्स कहते हैं। काउंटिंग नंबर्स ही आपकी नेचुरल नंबर कहलाएँगी। तो ये नेचुरल नंबर की अगर बात करें तो one two three four, last में इनफाइनाइट, मीन्स इनफाइनाइट तक आपकी नेचुरल नंबर जाएँगी, आप काउंट नहीं कर सकते हो नेचुरल नंबर को। तो one two three four five six seven eight nine two up to infinitely, ये आपकी सब नेचुरल नंबर्स हो जाएँगी। अब अगर इसी की बात करें कि नेचुरल नंबर को हम एन से डिनोट करते हैं, कैपिटल एन से, तो n equal to one two three four five six infinitely, ठीक है, ये इनफाइनाइटली का सिंबल होता है। तो नेचुरल नंबर हमारी जो हो जाएँगी वन से स्टार्ट करेंगे एंड इनफाइनाइटली तक जाएँगे। क्लियर है? अब उसके बाद आप देखिए आपका सेकेंड टॉपिक है कुछ प्रॉपर्टीज हैं नेचुरल नंबर्स की। अब इस पे बात करें अगर प्रॉपर्टीज नेचुरल नंबर्स की कुछ प्रॉपर्टी की अगर बात करते हैं तो आप देखिए one is the smallest natural number. One जो आपका है वो स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर है, ठीक है। वन जो आपका होगा वो स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर होगा। फर्स्ट प्रॉपर्टी आपकी यही हो जाएगी, one is the smallest natural number, means जो आपकी ये वन है ये स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर्स होगा। अब इसमें सेकेंड में कह दें कि सेकेंड प्रॉपर्टी आपकी there is no greatest natural number. कोई भी आप ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर नहीं कह सकते हो। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि आप चाहे जहाँ तक काउंट करते चले जाओगे तो कोई ना कोई आपको नंबर मिलेंगी। सपोज that अगर हम फाइव में वन ऐड कर दें सिक्स, सेवन में वन ऐड कर दें एट, तो ऐड करने में हमको कोई ना कोई नंबर आपको ऑब्टेन होगी, तो इसलिए ये इनफाइनाइटली तक जाती है। तो one is the least natural number या स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर। उसके बाद ये आपकी इनफाइनाइटली तक जाएँगी। थर्ड प्रॉपर्टी जो है आपकी, इस पे कोई भी ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर हम नहीं कह सकते हैं। आप देखिए किसी को भी ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर हम नहीं बोल सकते हैं। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि ये इनफाइनाइटली तक जाता है। क्लियर है?
ये आपकी नेचुरल नंबर्स एंड उसकी प्रॉपर्टीज हुई। नेचुरल नंबर्स आपकी जो काउंटिंग नंबर्स होती हैं उनको हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं। Properties of natural numbers, one is the least smallest, means smallest natural numbers, and no greatest natural numbers are found. कोई भी ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर आपकी नहीं मिलेगी वहां पर। उसके बाद अगर स्टार्ट करते हैं अब होल नंबर्स। अब चैप्टर की अगर बात करते हैं जो चैप्टर पे डिपेंड है पूरा। होल नंबर्स क्या होते हैं आपकी, कि होल नंबर्स आपकी जीरो से स्टार्ट होती है। यहाँ पर समझिएगा कि होल नंबर्स आपकी जीरो से स्टार्ट होंगी और नेचुरल नंबर मिल जाएंगी। मीन्स अगर हम बात करें यहाँ पर होल नंबर्स की बात करते हैं तो आप देखिए होल नंबर्स जीरो से स्टार्ट होगी one two three up to infinite. Means आपने देखा कि नेचुरल नंबर आपकी वन से स्टार्ट हो रही थी, बट आपकी होल नंबर जीरो से स्टार्ट होगी और सभी आपकी नेचुरल नंबर उस पर काउंट हो जाएंगी। अब इसकी अगर होल नंबर्स की प्रॉपर्टीज की बात करें तो इसकी दो प्रॉपर्टीज या आप कह सकते हो थ्री आर मोर प्रॉपर्टीज हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट प्रॉपर्टी की बात करें तो यहाँ पर आप कह सकते हो zero is the smallest whole number, smallest whole number, ये आपका हो गया। अब उसके बाद आप देखिए कि जीरो आपका स्मॉलेस्ट होल नंबर है। अब आपकी सभी नेचुरल नंबर्स तो होल नंबर हो सकती हैं, सभी नेचुरल नंबर तो आपकी होल नंबर्स हो सकती हैं। क्यों हो सकती हैं? क्योंकि नेचुरल नंबर्स आपकी वन टू थ्री से स्टार्ट होती हैं। तो आप देखिए वन टू थ्री आपकी होल नंबर्स में भी हैं, लेकिन सभी आपकी होल नंबर्स नेचुरल नंबर नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि जीरो जो होता है वो आपका नेचुरल नंबर नहीं होगा, क्योंकि हम काउंटिंग स्टार्ट करते हैं तो वन से स्टार्ट करते हैं, ना कि जीरो से करते हैं। वन से स्टार्ट करना means natural number start from one and whole number start from zero. ठीक है, होल नंबर जो आपकी होगी वो जीरो से स्टार्ट होगी एंड नेचुरल नंबर जो आपकी होगी वो वन से स्टार्ट होगी। अब इस पे अगर हम कह दें कि सभी नेचुरल नंबर आपकी होल नंबर हो सकती हैं, थर्ड प्रॉपर्टी है कि सभी होल नंबर नेचुरल नंबर्स नहीं हो सकती हैं।
क्लियर है? ये बेटा आपके natural numbers, properties of natural numbers, whole numbers and properties of whole numbers. अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है सक्सेसर। तो ये तो बेटा बहुत इजी है, आप फोर्थ से भी पढ़ रहे हो, फिफ्थ में भी पढ़ रहे हो, अब सिक्स में भी आपका आ गया सक्सेसर एंड प्रेडिसेसर। तो सक्सेसर का जो आपका नेक्स्ट नंबर होता है वो सक्सेसर कहलाता है। जिस भी नंबर का आप सक्सेसर फाइंड कर रहे हो उसके आगे वाला नंबर मीन्स वन ऐड कर देना आपका सक्सेसर होता है एंड वन माइनस कर देना आपका प्रेडिसेसर होता है। ठीक है, तो सक्सेसर अगर हमको फाइव का फाइंड करना है तो फाइव में वन ऐड कर देंगे तो फाइव का जो सक्सेसर हो जाएगा वो सिक्स हो जाएगा। अब प्रेडिसेसर हमको अगर फोर का फाइंड करना है तो माइनस कर देंगे तो फोर का प्रेडिसेसर थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो ये सक्सेसर में हम वन ऐड करते हैं एंड प्रेडिसेसर पे वन माइनस करते हैं। सक्सेसर अगर मान लीजिए 256 का 55 का सक्सेसर फाइंड करना है तो वन ऐड कर दिया तो 256 हो गया। अगर इसी नंबर का हम कह दें कि प्रेडिसेसर फाइंड करना है तो 255 माइनस वन कर देंगे तो 254 आपका प्रेडिसेसर हो जाएगा। ठीक है, तो सक्सेसर में आपको सिर्फ इतना करना है, प्लस वन कर देना है एंड प्रेडिसेसर पे माइनस वन कर देना है, जिस भी नंबर का आप फाइंड करिए चाहे जितनी नंबर हो। ठीक है, तो ये आपकी प्रॉपर्टीज हो गई, सक्सेसर भी हो गया, प्रेडिसेसर। अब नेक्स्ट में देखेंगे, एक बार आप इतना चेक कर लीजिए। ओके बेटा, अब आपका इसका लास्ट टॉपिक लेते हैं आपका होल नंबर चैप्टर थ्री का, representation of whole numbers on number line. अब हमको एक number line पे किसी भी होल नंबर को रिप्रेजेंट करना है। तो number line क्या होती है, सबसे पहले ये समझते हैं कि number line आपकी एक मेथड होता है, किसी भी नंबर को कंपैरिजन करने के लिए भी ये मेथड यूज हो जाता है कि कौन सा ग्रेटर है, कौन सा स्मॉलर है एंड कौन इक्वल है। अब उसी चीज़ को हम फॉलो करते हैं तो number line में हमको एक कोई भी होल नंबर रिप्रेजेंट करनी है। तो सपोज that अगर हम कह दें, एक एग्जांपल ले लें, यहाँ पर हमने बोल दिया कि फाइव, इस फाइव को हमको number line में रिप्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले आपका ये माइंड पे आना चाहिए कि number line है तो आप एक लाइन ऐसे ड्रा कर लीजिए। ठीक है, अब ये बेटा एक चीज़ याद रखिएगा कि हम होल नंबर पढ़ रहे हैं, होल नंबर को ही हमको रिप्रेजेंट करना है। अब यहाँ पर कोई इंटीजर्स नहीं है, होल नंबर्स मीन्स कोई माइनस वन आपकी होल नंबर्स नहीं हो जाएगी। ठीक है, तो माइनस वन तो वहाँ पर माइनस वाला इस लाइन को हम भूल जाते हैं, क्योंकि लाइन के जो लेफ्ट हैंड साइड होता है, एक बार हम करके दिखा रहे हैं उसको, ये मेन होता है आपकी लाइन जो सभी इंटीजर्स मीन्स रियल नंबर को एक्सप्रेस करने में यूज होगी। मिडिल पे जीरो लेते हैं, ये आपका जीरो के left hand side and right hand side. Zero के लेफ्ट जितनी भी नंबर होंगी वो माइनस शो करती हैं सो ऑन। और जीरो के राइट जितनी नंबर होती हैं वो सब पॉजिटिव में शो करती हैं, सो ऑन। अब यहाँ पर देखिए, ठीक है, अब यहाँ पर चेक करिए कि ये माइनस में थी जीरो के left hand side and zero के राइट हैंड साइड सब पॉजिटिव नंबर्स हैं। बट हमारा क्वेश्चन ये है कि हमको होल नंबर को रिप्रेजेंट करना है, तो हम इस लाइन को माइनस वाले पार्ट को हटा देते हैं क्योंकि माइनस वाली पार्ट आपकी जो होगी वो होल नंबर नहीं होगी, ठीक है। तो उसको इंटीजर्स जब पढ़ेंगे, अभी चैप्टर नंबर फाइव जब पढ़ेंगे इंटीजर्स का, वहाँ पर वो ये इस टाइप की number line ड्रा करेंगे। बट होल नंबर हम पढ़ रहे हैं तो आप यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन खींच लीजिए पहले, draw a straight line and mark a point O. हमने यहाँ पर एक पॉइंट ले लिया जिसको नाम दे दिया ओ। अब उसके बाद हमको वन वन मीटर की इक्वल डिस्टेंस पर, इक्वल डिस्टेंस होना चाहिए, वन मीटर की इक्वल डिस्टेंस पर काउंटिंग करना शुरू कर देते हैं, one two three four five six seven eight और लास्ट में जो जाएगी इनफाइनाइट तक। अब हमको फाइव को रिप्रेजेंट करना था तो आप देख लीजिए फाइव आपको कहाँ मिल रहा है, उसमें आप सर्कल कर दीजिए। तो ये number line रिप्रेजेंटेशन होता है। अभी और number line रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब देखिए अगर हम कह दें यहाँ पर कि सेवन को रिप्रेजेंट करना है तो कुछ नहीं, आपको एक number line ड्रा करना है, सेम ऐसे mark a point O on it, then we have to take equal distance from zero या वन, मीन्स जो आपने पॉइंट को ओ लेट किया है वहाँ से इक्वल डिस्टेंस से हम इक्वल मीटर से equal distance one one metre से हम मार्क कर लेते हैं यहाँ पर पॉइंट, सो ऑन, ये आपका इनफाइनाइटली। अब हमको सेवन को रिप्रेजेंट करना था तो one two three four five six seven आ गया, तो इस सेवन को हम ऐसे सर्कल कर देंगे तो आपका आंसर आ गया। अब दूसरा अगर बात करें और भी एग्जाम्पल लेते हैं, टू को रिप्रेजेंट करना है, कुछ नहीं, एक सीधी स्ट्रेट लाइन खींचिए अपने स्केल से, यहाँ पर ओ पॉइंट ले लीजिए, फिर वन वन मीटर की डिस्टेंस पर काउंटिंग करना स्टार्ट कर दीजिए, टू मिल, जहाँ पर आपको मिल जाए वहाँ पर सर्कल कर दीजिए और एरो बनाकर आंसर राइट कर सकते हो। ये आपकी representation of number line on whole number. ये आपकी number line को मीन्स किसी भी होल नंबर को number line पे रिप्रेजेंट करना सेम ऐसे ही करना है। और देखिए एक एग्जांपल और लेते हैं। अब हमको नाइन को रिप्रेजेंट करना है तो एक पॉइंट यहाँ जीरो ले लिया, one two three dot dot करके सपोज that nine यहाँ पर आया, तो जहाँ पर भी आपको नाइन मिल जाए उसको सर्कल कर देना है और ऐसे आंसर राइट कर सकते हो। ये सब आपकी number line रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। आप इसको देख लीजिए, ये पूरा एक इंट्रोडक्शन वीडियो था कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ whole numbers. इसमें हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा, नेचुरल नंबर्स पढ़ी, उसकी प्रॉपर्टी को देखा, होल नंबर देखा, होल नंबर की दो तीन प्रॉपर्टी हमने रीड किया। उसके बाद लास्ट में सक्सेसर एंड प्रेडिसेसर भी हमने देखा इसी वीडियो पे, and representation of whole numbers on number line भी हमने लास्ट में पढ़ा। तो आप पूरा वीडियो देखिए, आपके ये सिक्स या सेवन टॉपिक हैं जो पूरे कंप्लीटली क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो पूरा वीडियो अंत तक देखें, लास्ट तक। Okay, thank you.